एक एक सवाल मैं सलमान साहब आपसे पूछना चाहता हूँ। देखिए, अब वापस क्योंकि 2024 आने वाला है और बड़ा चुनाव होगा और विपक्षी एकता की जो मीटिंग हो रही है उसमें एक रणनीति, एक रोड मैप भी बनेगा, एक पटरी बिछाई जाएगी जिस पर आप विपक्ष की तरफ से एक रेल चलाएंगे। इसमें कांग्रेस की क्या भूमिका होगी उसको लेकर के बहुत चर्चा रहती है। कांग्रेस कहाँ तक, आपको बहुत सारे लोग हिदायत देते हैं विपक्षी नेता ही कि ज़रा बड़ा दिल रखिए, थोड़ा दिल खोलिए, ऐसा ना हो कि आप बड़े भैया बन जाएं और किसी और को जगह ना दें। एक चीज़ और देखने को मिली मध्य प्रदेश में, क्योंकि वहाँ अभी राज्यसभा, माफ़ कीजिएगा, वहाँ पर राज्य के चुनाव होने जा रहे हैं। हमने देखा और आप पर एक आरोप लगा कि कांग्रेस पार्टी एक सॉफ्ट हिंदुत्व की तरफ आगे बढ़ रही है। ए के एंटनी ने अपनी रिपोर्ट में भी कहा कि ये बहुत ज़्यादा मुस्लिम तुष्टिकरण की वजह से 2014 हार गए। तो आप इस पर क्या कहेंगे कि क्या आपको मंदिर जाना, पूजा पाठ करना, इसकी ज़रूरत महसूस हो रही है अब?
देखिए, एक बात मैं स्पष्ट कर दूं, इस देश में जो बहुमत है या इस, इस देश का बहुल्य जो यहाँ का समाज है वो हिंदू है, मेजॉरिटी हिंदू देश है ये, इसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। लेकिन उसी हिंदू देश ने ये संकल्प लिया था कि हम किसी और धर्म के, किसी और मज़हब के लोगों को अपने से कम नहीं मानेंगे और आइए हम एक ऐसा संविधान बनाएं जिसमें हमारी संख्या ज़्यादा होने पर भी हम अपना महत्व उतना ही मानेंगे जितना कि हम और धर्मों का महत्व अपने देश में मानेंगे। ये हमारा संकल्प है, ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है। तो कोई ये कहे कि हम हिंदू धर्म से दूर रहें तो फिर हम इस्लाम धर्म से दूर रहें, हम सिख धर्म से दूर रहें, हम बुद्धिस्ट धर्म से दूर रहें, उसका सवाल नहीं है। हमारी सेकुलरिज्म इस देश में, हमारी सेकुलरिज्म इस देश में धर्म से दूर रहने की नहीं है, धर्म को बराबर का सम्मान देने की है। ये हमारा सेकुलरिज्म है। तो इसलिए अगर कोई मंदिर जाता है, मैं लोगों के साथ मंदिर जाता हूँ और मैं गंगा के किनारे लोगों की पूजा आरती में भी गया हूँ और मुझे बड़ा खुश खुशी और हर्ष होता है जब किसी मज़ार पर फूल चढ़ाने के लिए मेरे हिंदू साथी मेरे साथ चलते हैं, जाते हैं। मैं अगर नमाज पे जाता हूँ तो वो बाहर मस्जिद के मेरा इंतज़ार करते हैं। और ऐसा समा हमने इस देश में बनाया था कि हम किसी पर ये गिनती ना करें कि तुम इतने बार धर्म के नाम पर तुम मंदिर गए, तुम मस्जिद गए। लेकिन जब हम इलेक्शन में उतरे तो हम ये ना कहें कि मैं इतनी दफ़ा मस्जिद जाता हूँ या मंदिर जाता हूँ या मैं मैं इत, इतनी दफ़ा भगवान की आरती करता हूँ, ये हम चुनाव में ना कहें। चुनाव में हम ये कहें,
तो ये तो ऐसे लग रहा है आप अपनी पार्टी को एक हिदायत दे रहे हैं।
नहीं नहीं, हिदायत नहीं, ये हम, ये हम नहीं करते हैं ना। हमने कर्नाटक का इलेक्शन लड़ा, कर्नाटक के इलेक्शन में हमने खड़े होकर जय,
पर मध्य प्रदेश में अभी आपकी पार्टी के नेता गए मंदिर में,
नहीं, मंदिर में जाना तो कोई बुरी बात नहीं है। जब मैं कह रहा हूँ, मैं मैं मुसलमान होते हुए, मैं मुसलमान होते हुए चुनाव चुनाव होगा, लेकिन कोड ऑफ कंडक्ट तो अभी नहीं लगा ना।
हम्म, पर वो चुनावी राज्य है, छह महीने में हो रहा है चुनाव।
और चुनाव में भी कोई मंदिर जाए, मस्जिद जाए, गिरजाघर जाए, गुरुद्वारे जाए, लेकिन उसको चुनाव का एक मुख्य मुद्दा ना बनाए कि मैं जाता हूँ। देखिए, हमारा जो कानून है वो क्या कहता है? कानून ये कहता है कि आप इस हद तक कह सकते हैं कि मैं एक अच्छा हिंदू हूँ, इस हद तक आप कह सकते हैं, इस पे कोई रोक नहीं है, ना होनी चाहिए। आप ये नहीं कह सकते हैं क्योंकि मैं हिंदू हूँ और वो मुसलमान है इसलिए मुझे वोट दें। ये फर्क इनमें और हम में है।
सुधांशु।